राम मंदिर के बाहर मुस्लिम बहू की फूलों की माला।
अच्छा अच्छा। हे ऊपर वाले, अब मैं क्या करूं? मेरी दोनों बच्चियां ठंड के मारे कांप रही हैं। इन्हें उड़ाने के लिए मेरे पास एक कंबल भी नहीं है। बच्चों, अपनी अम्मी को माफ कर देना। बस थोड़ी देर और तुम्हारे अब्बू आते ही होंगे। आज वो तुम लोगों के लिए कंबल लाने वाले हैं। फिर देखना तुम्हें बिल्कुल भी ठंड नहीं लगेगी।
जन्नत, मैं आ गया हूं। हे खुदा, ये क्या, नूर और अर्शी ऐसे कांप क्यों नहीं है?
ना ही तो हमारे पास गर्म कपड़े हैं और ना ही कंबल। मेरी दोनों बच्चियां ऐसे ठंड के मौसम में भी इन फटे कपड़ों को पहन कर रहती हैं। देखिए ना, इन्हें कितना तेज बुखार है। आज आप कंबल लाने वाले थे, कहाँ है कंबल?
जन्नत, मुझे माफ कर देना, मैंने तुमसे वादा किया था कि आज मैं कंबल लेकर आऊंगा, लेकिन तुम तो जानती हो ना कि मोची के काम में कितनी ही कमाई हो पाती है। दिन रात काम करने के बाद भी मैं इतने पैसे नहीं जमा पाया कि मैं तुम लोगों के लिए कंबल ला सकूं।
हे ऊपर वाले, अब हम लोग क्या करेंगे? मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है।
जन्नत को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि तभी जन्नत की नजर अपने आंगन के कोने में पड़े सूखी घास पर जाती है, जिसे देख जन्नत के दिमाग में ख्याल आता है।
सुनिए जी, घर के ऊपर छत पर कुछ बोरे पड़े हुए हैं, आप जल्दी से उन दोनों को उतार दीजिए।
जन्नत के कहने पर फरहान लकड़ी की सीढ़ी के सहारे अपने घर के ऊपर बनी छत पर चढ़ता है और वहां से बोरों को उतार लेता है और लाकर जन्नत को दे देता है। जन्नत उन बोरों के टुकड़ों को आपस में सुई धागे की मदद से सिलती है और उनके अंदर सूखी घास भर देती है, जिसके बाद उस घास और बोरे से बनी कंबल को जन्नत अपनी दोनों बेटियों को ओढ़ा देती है।
ये कंबल जितनी गर्माहट तो इन्हें नहीं दे पाएगा, लेकिन कम से कम इनकी थोड़ी बहुत सर्दी तो रुक जाएगी।
जन्नत, मैं क्या करूं, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। हमारे पास इतने पैसे भी नहीं है कि हम हम लोग कोई कोई नया काम शुरू कर सके और ना ही किसी का सहारा है।
फिक्र मत कीजिए, हम श्री राम की नगरी अयोध्या में रहते हैं। भले ही मेरा जन्म एक मुस्लिम परिवार में हुआ है, लेकिन बचपन से ही मुझे श्री राम पर भरोसा रहा है। आप देखना, वो हमारे साथ कभी भी कुछ गलत नहीं होने देंगे।
अयोध्या में जन्म लेने और बचपन से रहने की वजह से जन्नत में श्री राम के प्रति श्रद्धा बचपन से ही थी। जन्नत के पति और बच्चे भी श्री राम के भक्त थे। दिसंबर शुरू होने की वजह से सर्दी ने अपनी चरम सीमा छू ली थी और चारों तरफ कड़ाके की सर्दी का माहौल था। अरे फरहान भाई साहब, ये क्या, आप तो ठंड के मारे कांप रहे हैं। इतने ठंड के मौसम में आपने ये पतला सा कुर्ता डाल रखा है। <laughs> आप तो जानते हैं ना कि मोची के काम में कहाँ इतनी कमाई हो पाती है कि हम लोग अपने लिए गर्म कपड़े ले सके। अरे फरहान भाई साहब, आप श्री राम मंदिर के बाहर दिन रात इस कड़ाके की सर्दी में मेहनत करके मेहनत से काम करते हैं। एक दिन देखना श्री राम आपकी इस मेहनत का फल आपको जरूर देंगे। जब तक के लिए आप ये गर्मा गर्म चाय पीजिए। फरहान के मुस्लिम होने पर और राम मंदिर के बाहर बैठकर मोची का काम करने पर आसपास के किसी भी व्यक्ति को उससे कोई परेशानी नहीं थी, बल्कि सभी उसे पसंद करते थे और उसकी हर परेशानी में उसकी किसी न किसी तरह मदद करते थे। फरहान दिन के तीस चालीस रुपए ही कमाता है, जिससे जैसे तैसे अपने परिवार का गुजारा चला रहा था। पंडित जी राम राम। आपके मुंह से ये राम राम शब्द भी कितना मीठा लगता है। आप जैसे लोगों की वजह से ही हमारे देश में आज भी एकता बनी हुई है। मेरा मानना तो यह है कि क्या अल्लाह और क्या राम, सभी एक ही हैं, लेकिन मानने वालों ने इन्हें अपने अपने ढंग से माना है। कोई राम कहकर मंदिर में माथा टेकता है तो कोई अल्लाह कहकर मस्जिद में सजदा करता है, लेकिन सबको पालने वाला और सब पर अपनी रहमत बरसाने वाला तो वो एक ही है। आपके मुंह से ऐसे शब्द सुन मेरा मन तो आपने मोह लिया। ये लीजिए भगवान राम का प्रसाद। फरहान आदर्श सम्मान के साथ पंडित जी से भगवान राम का प्रसाद लेता है। पंडित जी काफी ज्यादा बूढ़े थे, इसलिए वो लाठी के सहारे ही चला करते थे। रोज की तरह पंडित जी जब घर जाने के लिए रोड क्रॉस कर रहे होते हैं कि तभी पंडित जी के हाथों से लाठी छूट जाती है और वो उसे उठाने के लिए झुकते हैं कि तभी एक आदमी तेज रफ्तार में गाड़ी लेकर पंडित जी की तरफ बढ़ रहा होता है, जिसे देख फरहान जल्दी से पंडित जी के पास जाता है और उन्हें उस एक्सीडेंट से बचा लेता है। लेकिन इस घटना में फरहान हमेशा हमेशा के लिए अपने पैरों को खो देता है और अपाहिज बन जाता है।
हे ऊपर वाले, ये क्या हो गया?
जन्नत बेटा, संभाल अपने आप को। अगर तू ऐसे टूट जाएगा तो तेरी दोनों बच्चियों को कौन संभालेगा? अपने पति को अपाहिज देख जन्नत पूरी तरह से टूट चुकी थी। मंदिर के पंडित जी और मंदिर के आसपास काम कर रहे लोग जन्नत की काफी मदद करते हैं और उसे उसके बच्चों के लिए राशन देते हैं, जिसकी वजह से कुछ हफ्ते तो जन्नत के निकल जाते हैं, लेकिन अब जन्नत के घर में तंगी का माहौल शुरू हो चुका था।
अम्मी, अम्मी बहुत भूख लगी है, कुछ खाने के लिए दो ना। सुबह से आपने हमें कुछ भी खाने के लिए नहीं दिया है। हाँ अम्मी जान, बहुत भूख लगी है, कुछ खाने के लिए दे दीजिए। घर में तो बस कल की बासी रोटियां और नमक रखा हुआ है। एक काम करती हूँ, उसे ही चूल्हे पर सेक कर दे देती हूँ, कम से कम इनकी थोड़ी बहुत तो भूख मिटेगी।
जन्नत बासी रोटियों को चूल्हे पर सेकती है और नमक के साथ अपनी दोनों बेटियों को दे देती है।
ये रोटी तो आज खाने में काफी अच्छी लग रही है। हाँ अम्मी, नमक के साथ रोटी खाने में तो अलग ही मजा है। आपसे आप मुझे नमक के साथ ही रोटी देना।
मेरी बच्चियों, मैं जानती हूँ कि तुम्हें नमक के साथ की रोटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है। मेरा दिल न दुखे इसलिए तुम दोनों ये रोटी खा रही हो। अपनी अम्मी को माफ कर देना।
जन्नत, मेरी वजह से तुम क्यों रो रही हो? ये सब मेरी वजह से हुआ है। ऊपर वाले ने मुझे इतना लाचार बना दिया है कि मैं अपनी बीवी और बेटियों को दो वक्त की रोटी भी नहीं खिला पा रहा हूं।
अपने आप को मत कोसिए। मैं सोच रही थी कि क्यों ना अब मैं भी काम करना शुरू कर दूं। राम मंदिर के बाहर कुछ लोग फूलों की दुकान लगाते हैं, उनकी दिन में अच्छी खासी बिक्री भी हो जाती है। राम मंदिर में दर्शन के लिए दिन में कई सौ लोग आते हैं।
लेकिन जन्नत, तुम तो जानती हो ना कि हम मुस्लिम हैं। क्या एक मुस्लिम के हाथ से ली हुई फूलों की माला कोई भगवान को अर्पित करेगा?
आप फिक्र मत कीजिए, मुझे भगवान श्री राम पर पूरा भरोसा है। आप देखना, लोग हमसे जरूर फूलों की माला खरीदेंगे और उन्हें भगवान श्री राम को जरूर अर्पित करेंगे।
अपनी भक्ति और श्रद्धा से जन्नत के मन में एक विश्वास का दिया जल जाता है, जिसके बाद अगले दिन सुबह चार बजे उठकर जन्नत फूलों के बगीचे से माला के लिए फूलों को इकट्ठा करने के लिए जाती है। ठंड की वजह से सुबह चार बजे कड़ाके की सर्द हवाएं चल रही होती हैं। ठंड की वजह से जन्नत का शरीर बहुत बुरी तरह कांप रहा होता है।
अच्छा, अच्छा, मेरी तो हालत ही खराब हो गई। ऐसा लग रहा है कि बर्फ के बीचों बीच चल रही हूँ, लेकिन अपने परिवार का पेट पालने की जिम्मेदारी अब मुझ पर है। इसीलिए मुझे इस ठंड में कांपते हुए मेहनत करनी होगी और फूलों को इकट्ठा करके भगवान श्री राम के लिए फूलों की माला बनानी होगी।
जन्नत का शरीर ठंड से ठिठुर रहा था, लेकिन जन्नत के मन में जो श्री राम के लिए भक्ति और श्रद्धा थी, उसके सहारे जन्नत ठंडी हवाओं को सहते हुए फूलों को जमा करती है और उनसे काफी सारी मालाएं बनाती है, जिसकी वजह जन्नत अपनी बड़ी बेटी को अपने अब्बू का ख्याल रखने के लिए छोड़ देती है और छोटी बेटी के साथ राम मंदिर के बाहर जाकर फूलों की दुकान लगाकर फूलों की माला बेचने लगती है।
फूलों की माला ले लो, फूलों की माला, रंग बिरंगी फूलों की माला सिर्फ दस रुपए में, फूलों की माला ले लो।
हे भगवान, ये क्या मुस्लिम औरत राम मंदिर के बाहर फूलों की माला बेच रही है?
मैंने तो आज से पहले किसी भी मुस्लिम को मंदिर के बाहर फूलों की माला बेचते हुए नहीं देखा।
भाई साहब, फूलों की माला ले लीजिए, सिर्फ दस रुपए की है।
तुम तो मुस्लिम हो, फिर भी राम मंदिर के बाहर फूलों की माला बेच रही हो। तो क्या हुआ भाई साहब, कहीं लिखा है क्या कोई मुस्लिम मंदिर के बाहर फूलों की माला नहीं बेच सकते हैं? क्या ये तो काम है? देखिए जरा इनकी फूलों की माला कितनी ज्यादा सुंदर है। यहाँ पर जितनी भी फूलों की माला की दुकान है उसमें से सबसे ज्यादा सुंदर फूलों की माला तो ये सस्ती और सिर्फ यहीं बेचती हैं। कह तो आप सही रही हैं, ये फूलों की माला है तो काफी ज्यादा सुंदर। एक काम करिए, मुझे ये ये फूलों की माला और पूजा का सामान दे दीजिए।
जन्नत उन कस्टमर को फूलों की माला दे देती है। आसपास मौजूद लोगों की मदद से जन्नत की फूलों की माला की बिक्री धीरे धीरे अच्छी होने लगी थी। किसी को भी जन्नत के मुस्लिम होने पर कोई भी परेशानी नहीं थी। अगर कोई परेशानी भी होती तो आसपास के मौजूद सभी लोग जन्नत की मदद करते।
अरे ऐसे कैसे? हम एक मुस्लिम औरत से फूलों की माला लेकर अपने भगवान श्री राम को अर्पित करें, ये तो पाप होगा।
अरे यह पाप है तो आप लोगों का अंडा मछली खाना भी पाप है। ऐसा तो है नहीं कि आप अंडा मछली नहीं खाते होंगे। एक तो महीने भर में एक बार आप लोग मंदिर आते हैं, उसमें भी आप लोग किसी इंसान के साथ ऐसा बर्ताव कर रहे हैं। अरे भूलिए मत, ये भारत देश है और यहाँ पर कोई हिंदू मुस्लिम नहीं बल्कि इंसानियत रहती है।
ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अगर उस दिन इनके पति अपनी जान पर खेलकर मेरी जान नहीं बचाते तो मैं तो कब का भगवान को प्यारा हो गया होता। एक मुस्लिम होकर हिंदू पंडित की जान बचाने के लिए इनके पति ने अपने दोनों पैर कुर्बान कर दिए।
पंडित जी, हमें माफ कर दीजिए, आज आपने हमारी आंखें खोल दी। बहन जी, आप भी हमें माफ कर दीजिए। आज के बाद हम कभी भी ऐसे किसी के साथ भी भेदभाव नहीं करेंगे। लाइए, आप मुझे फूलों की माला दे दीजिए। अब से मैं आपकी ही दुकान से फूलों की माला लूंगी और भगवान श्री राम जी को अर्पित करूंगी।
पंडित जी और आसपास के लोगों को अपनी मदद करता देख जन्नत की आंखों में आंसू आ जाते हैं, जिसके बाद अब हर कोई सिर्फ जन्नत से ही फूलों की माला और प्रसाद खरीदता और भगवान श्री राम को अर्पित करता। अब मंदिर में जन्नत के हाथ के बने हुए फूलों की माला ही भगवान श्री राम जी को अर्पित की जाती थी। जन्नत भी अपनी बेटियों के साथ मंदिर जाती है और भगवान श्री राम की पूरी श्रद्धा और भक्ति से सेवा करती है। अपनी श्रद्धा और भक्ति से जन्नत ने कहीं ना कहीं लोगों के दिलों में हिंदू मुस्लिम को लेकर भेदभाव को खत्म किया था। जन्नत ने यह साबित किया था कि सबका मालिक एक है।